भूकंप होने से पहले कुछ हम लोगों को चेंजेस देखने को मिलते हैं। ऐसा नहीं कि हमें बिल्कुल ही नहीं पता है, ऐसा नहीं है। कई जगह हमने देखा है कि भूकंप होने से कुछ दिन पहले से भी हम लोगों को चेंजेस दिख, दिखते हैं। जैसे पानी का स्तर चेंज होता रहता है। जैसे मान लीजिए आपका बोरवेल है या ओपन वेल भी है, तो उसमें एकदम सडनली पानी जो है ऊपर तक आ जाता है।
Right.
तो ऐसा नॉर्मली तो ऐसा नहीं होता है। तो इसका कारण एक ये हो सकता है कि जहाँ भूकंप होने के लिए जो भूमि धरती जो तैयार हो रही है तो उसमें थोड़ा स्ट्रेस पड़ जाता है किसी इलाके में, तो जब वो स्ट्रेस पड़ता है तो पानी जो है ऑटोमेटिक ऊपर की तरफ आ जाता है। तो ये देखा गया है कई क्षेत्रों में। इसी प्रकार से हम लोग देखते हैं कि फोर शॉक एक्टिविटी बढ़ जाती है कई जगहों में। फोर शॉक मतलब जो बड़ा भूकंप होता है उससे पहले जो है एक क्लस्टरिंग इफेक्ट कि छोटे छोटे भूकंप बहुत सारे आने लगते हैं। तो ये भी एक संकेत है एक तरह से, और इससे हम अंदाजा लगा सकते हैं कि कोई बड़ा भूकंप जो है तैयारी में है। इसके अलावा हमने देखा है कि गैस भूमि के अंदर से रेडॉन गैस या कोई दूसरा गैस जो है निकलने लगता है जो पहले नहीं हमने देखा। तो अगर आपके इंस्ट्रूमेंट्स हैं मेजरमेंट के तो आप उसको भी रिकॉर्ड कर सकते हैं, ठीक है। और फिर हम लोग ये भी देखते हैं एटमॉस्फेयर में भी कुछ चेंजेस देखने को मिलते हैं। तो ये सारे जो हैं इनको हम प्रिकर्सर्स कहते हैं, Earthquake precursors.
So these all precursors are now uh, seen in Uttarakhand.
नहीं, ऐसा नहीं कह सकते हैं। देखिए प्रॉब्लम, मेन प्रॉब्लम मैं बताता हूँ। मेन प्रॉब्लम ये है कि हर जगह आपको सारे प्रिकर्सर नहीं दिखते हैं। अब जैसे मैंने अभी गैस की बात किया, हम लोग कोयना में प्रिकर्सरी स्टडीज जब कर रहे थे हमने देखा कि रेडॉन गैस जो है और वाटर लेवल चेंज, ये दोनों बार बार, बार हमको देखने को मिला। लेकिन दूसरी जगह में आप चले जाइए तो कुछ और देखने को मिलेगा। तो ये कंसिस्टेंट नहीं है। जितने भी हम प्रिकर्सर स्टडी कर रहे हैं, तो अगर वो कंसिस्टेंट होते कि बड़े Earthquake होने से पहले ऐसा होगा, ये हम नहीं कह पाएंगे।
Right.
तो दैट इज द प्रॉब्लम. तो स्टडीज तो हो रहे हैं और कभी कभी हम प्रिकर्सर्स देखने को मिलता है, कम हमको कभी नहीं मिलता है। और कई बार होता है कि भूकंप आता है और उससे पहले एकदम शांत, मतलब कोई चेंज नहीं दिखता है, ये भी होता है।
Right.
तो इसी वजह से अभी तक जो है कोई प्रेडिक्शन मेथड, रिलायबल मेथड अभी तक नहीं डेवलप हुआ है। अगर Earthquake जोन में आपको मकान बनाना है तो उसका बिल्डिंग कोड जो गाइडलाइन कैसा होना चाहिए, या सेफ जोन में है तो कैसे आप बनाएंगे। तो ये अभी नहीं, सालों से, कई सालों से अवेलेबल है, मगर मेरे ख्याल से उसको भी ज़्यादा कोई फॉलो नहीं करता है क्योंकि मैंडेटरी नहीं है।
Right.
तो मेरा सोचना है कि कई चीज़ों को मैंडेटरी करना चाहिए।